बिस्मिल्लाइ रह्मान रह्मान रहीं, माइनेम इस मुहम्माद उसामा खालिक, तोड़े वी आर गोइंग टो डिसकस अबोट दा सब्लीमेशन सब्लीमेशन एक ऐसा प्रोसिस है, जिसके अंदर हम जब सॉलिड को हीट करते हैं, तो वो डिरेक्टली कनवर्ट हो जाता है गैशियस फेज में विदाउट पासिंग लिक्विड फेज, नॉर्मली तो आपने देखा होगा कि जब हम किसी सॉलिड को हीट करते हैं, जिसमर्ज सॉलिड करते हैं, तो वो फर्स्ट कनवर्ट होता है लिक्विड फेज में और उसके बाद कनवर्ट होता है गैशियस फेज में अवैपोरेट होके अपने बॉइलिंग पॉइंट के बाद, लेकिन सब्लीमेशन के अंदर यह प्रोसिस जो है, वो थोड़ा सा चेंज है, कि जब हम किसी सॉलिड को हीट करते हैं, तो वो डिरेक्टली चेंज हो जाता है गैशियस फेज में, और अगर हम इसकी डेफिनेशन के बारे में बाद करें, तो इसकी डेफिनेशन कुछ यूँ है, सब्लीमेशन का प्रोसिस जो है, वो परोसीड कैसे होता है, इसके अपरेट हैं, तो इसके प्रेटर्स में हमारे पास जो चीज़े यूज होती है, उसमें सबसे पहले है एक बर्नर, उसके बाद चाइना डिश, चाइना डिश के अंदर हमें वो सॉलिड चाहिए, जिसको हमने हीट करके सब्लीमेट में लेकर जाना है, तो वहाँ पे हम सॉलिड जो है मीन्स के उल्टी फनल यूज करते हैं, जिसके स्टेम उपर की जानिब होती है, और उपर से स्टेम ओपन होती है, जिसे हम बंद करने के लिए कोटन फ्लग यूज करते हैं, इसके लावा एक एक्स्टेरनल चीज है, कि हम वेट कोटन यूज करते हैं, इसके स्टेम के दोनो वो वहाँ पर चिपकना उसकी दिवारों के साथ चिपकना शुरू हो जाता है solidify form में अब हम बात करते हैं कि daily life में हमें sublimation की example जो है वो कहाँ पर मिल सकती है कहाँ हम इसे देख सकते हैं तो आप लोगों ने सुना होगा नफ्थलीन बाल्स जिनें हम moth balls का नाम भी देते हैं यह moth balls हम इनको इस वज़ा से कहते हैं कि यह moth को कीडम कोड़ों को किल करने के लिए यूज करते हैं तो हम इसको यूज करते हैं कभी सम टाइम आपने देखा होगा होती है जो डिरेक्टली अवैपोरेटों के गैशियस फेस में चले जाती है यह इसका बैनिफिट है और यह डेली लाइफ में आप इसको देख सकते हैं सब्लीमेशन के प्रोसेस को इस वे में अगर हम बात करें सब्लीमेशन की हिस्ट्री के लिए के सब्लीमेशन कैसे स्टार्ट हुई तो 1957 में हमें एक फ्रांस के साइटिस्ट ने इसके बारे में बताया जिसका नाम है नॉल डीपलैसी जिसने सबसे पहले सब्लीमेशन को परफॉर्म किया हॉपफुली आप सब को सब्लिमेशन के बारे में टोटली इंफरमेशन मिल गई होगी आप इसे अच्छे से अंडरस्टेंड कर चुके होंगे अगर आपका कोई क्वेस्टेन है या आप हमें कोई सिजेशन देना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा अल्हाफेस